स्वागत है दोस्तों आखिरी लेक्चर npo का, और मेरी तरफ से मैं आपको गारंटी देता हूं कि इतना करने के बाद npo का कोई भी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आएगा वो आप आराम से कर पाएंगे। अब सरकार आज के मेनू में है क्या, तो आज के मेनू में है बेहतरीन से कुछ क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आया था, that was asked in November 19 examination, और कुछ क्वेश्चन मेरी इच्छा हुई कि मैं आपको आरटीपी से करवाऊं। आरटीपी का मतलब होता है रिविजनरी टेस्ट पेपर। ये आईसीएआई एग्जाम से पहले इश्यू करता है, उसमें हर चैप्टर के एक एक क्वेश्चन उठा के चुनिंदा वो रखता है। और ऐसे मेरे पास कुछ चार आरटीपीस हैं जो आपके पास्ट एग्जामिनेशन में आरटीपी के तौर पर आईसीएआई ने आपको दिए हैं। और मालूम है आपको ये जो आरटीपीस होती हैं इसका क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में भले ही आए या ना आए, लेकिन पुरानी आरटीपीस के क्वेश्चन बाद वाले एग्जाम में जरूर आते हैं। और लगभग लगभग 20 मार्क्स का पेपर पुरानी आरटीपी से ही फंसता है। तो भैया जितनी आरटीपी मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको एग्जाम के लिए एक टिप्स है कि भैया आईसीएआई के बोर्ड ऑफ studies के पोर्टल पे जाना और जितनी आरटीपी दे रखी हैं, चाहे वो Accounts की हो चाहे वो किसी और सब्जेक्ट की हो, वो जरूर जरूर से करना, क्योंकि वहां से कम से कम 20 नंबर हर पेपर में आएंगे ही आएंगे। तो चलिए सरकार पढ़ते हैं आज का क्वेश्चन, और वो क्वेश्चन है नवंबर 18 में 10 मार्क्स के लिए पूछा गया क्वेश्चन। तो सरकार ये रहा आपके सामने, you are provided with the following. अब सरकार ये फॉलोइंग क्या है, तो balance sheet as on 31 March 17, और इस बैलेंस शीट में है कैपिटल फंड यानी general fund, subscription received in advance. मालिक ये जितना सा लग रहा है, हाँ ये देखो ये करंट ईयर का रिसिप्ट पेमेंट है 31 मार्च 18 का, और ये बैलेंस शीट है 31 मार्च 17 की, मतलब ये बैलेंस शीट आपकी ओपनिंग बैलेंस शीट है। तो मालिक आपकी ओपनिंग बैलेंस शीट में 6000 रुपए का एडवांस सब्सक्रिप्शन है, यानी किसी सेठ ने लास्ट ईयर ही इस साल के लिए एडवांस दे दिया था, तो अब वो इस साल सेवाएं तो लेगा, लेकिन पैसा क्यों देगा, पैसा तो वो पहले ही दे चुका है। तो ये अमाउंट इस साल के सब्सक्रिप्शन एक्रूड ड्यू में शामिल होगा, भूलना मत, क्योंकि ये वो जगह है जो बच्चे भूल जाते हैं, ध्यान रखिएगा। ये ओपनिंग एडवांस है, अपना रूल बनता है ना, subscription receive plus opening advance minus closing advance. Yes okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस 14,000 के हमारे माथे पे रखे हैं जो हमें लास्ट ईयर चुकाने थे, लास्ट ईयर नहीं चुका पाए, तो इस साल जब चुकाएंगे तो उसमें सबसे पहले ये 14,000 पुराने चुकाएंगे। ओके आगे बढ़ते हैं। सरकार एक लोन ले रखा है 40,000 का। अब इस लोन पर चूंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं दे रखा, अगर दे देते तो चाहे ब्याज आप पे करो या ना करो, आपको एक्रूअल बेसिस पे खर्चा तो बुक करना पड़ता, लेकिन thank God आपके सामने ऐसा कोई रेट नहीं है। तो मतलब अब अगर क्वेश्चन बोलेगा तो हम ब्याज देंगे, अदरवाइज कुछ नहीं करेंगे। और इसके अलावा और इसके अलावा अगर इस लोन का कोई पेमेंट आपने इस साल किया है तो वो आपके रिसीप्ट पेमेंट में आ जाएगा, और अगर कोई पेमेंट नहीं करा या कोई नया लोन नहीं लिया तो यही आपका opening loan closing balance sheet में भी आएगा। चलो और आगे बढ़ते हैं। क्रेडिटर के दस हजार रुपए हैं, सेम रूल। अगर इस साल के रिसीप्ट पेमेंट में क्रेडिटर का कोई पेमेंट लिखा है तो अच्छी बात है, अगर इस साल के क्वेश्चन में आपको कुछ दे दिया कि हमने इतना माल और उधार खरीदा तो वो आपके क्रेडिटर को बढ़ाएगा, और अगर ऐसा कुछ नहीं मिला तो आपका ये जितना ओपनिंग क्रेडिटर है यही आपका क्लोजिंग क्रेडिटर भी बन जाएगा। चलो और मालिक आगे बोलते हैं। बिल्डिंग डेढ़ लाख की है, opening building, building is subject to depreciation provided question आपको रेट ऑफ डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करे। चलो और आगे, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, मालिक ये वो सब्सक्रिप्शन है जो लास्ट ईयर ड्यू हो गया था, इस साल मिलना बाकी है। तो इस साल जो भी सब्सक्रिप्शन मिलेगा, अगर क्वेश्चन में कुछ डायरेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं दी तो हम मानेंगे कि उसमें सबसे पहले ये पुराना मिला, तो ये तो हम last year as income book कर चुके हैं, तो इसको इस साल वापस से एज इनकम बुक नहीं किया जाएगा। चलो और देखते हैं, आउटस्टैंडिंग लॉकर रेंट, और ये असेट साइड लिखा है। हाँ हाँ, स्पोर्ट्स क्लब होते हैं तो वहां पे खिलाड़ियों को लॉकर दिए जाते हैं और उसका चार्जेस लगते हैं। तो ये लॉकर का किराया इस साल मिलना बाकी था जो 31 मार्च 17 तक नहीं मिल पाया था, तो स्वाभाविक है 18 में मिलेगा। तो 18 में जो भी लॉकर रेंट मिले उसमें से पहले माइनस कर देना ये 2400, क्योंकि ये वो अमाउंट था जो लास्ट ईयर ही मिलना बाकी था, लास्ट ईयर ही एक्रू हो गया था, इस साल तो सिर्फ रिसीव हुआ है, तो ये इस साल की इनकम नहीं होगी क्योंकि इसको आप ऑलरेडी लास्ट ईयर बुक कर चुके हैं। चलिए आगे, कैश इन हैंड, ये आपका ओपनिंग कैश है। अब आपको क्या दिया है, current year for the year ended 31 March 18 का रिसीप्ट पेमेंट, और उसमें ये कैश 20,000 ये आ गया। ओहो, सब्सक्रिप्शन इन्होंने बाइफरकेट करके दिया है। देखो अगर ये नहीं दिया होता और सीधे ये लिखा होता तो आप क्या बोलते कि इसमें सबसे पहले ये पुराना मिला, लेकिन अब आप ऐसा नहीं बोल सकते क्योंकि आपको बाइफरकेट करके दिया है कि 2018 में, 2000 ईयर एंडेड 18 में 17 के लिए 2000 का ही पैसा मिला है, जबकि 17 का जो आउटस्टैंडिंग था वो 3800 था, तो 3800 3800 में से इस साल you could be able to recover only 2000। तो मालिक लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन का अठारह सौ रुपए स्टिल रिकवरेबल है, यानी क्लोजिंग बैलेंस शीट में आपका ये 1800 एज एन असेट्स फिर से आएगा, क्योंकि इस साल आप आउट ऑफ 3800 सिर्फ 2000 रुपए ही वसूल कर पाए। फिर आगे लिखा है to subscription for the year 2018, यानी 2018 में 2018 के लिए इक्कीस हजार का सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है। और स्वाभाविक है इसमें वो लोग नहीं होंगे, वो पेमेंट नहीं करेंगे जो लास्ट ईयर ही एडवांस पेमेंट करके बैठे हुए थे। तो मालिक इस साल का सब्सक्रिप्शन जो इस साल रिसीव हुआ वो इक्कीस हजार है, प्लस आपका लास्ट ईयर का एडवांस सब्सक्रिप्शन जो इस साल एक्रू होगा वो भी ऐड करेंगे, तो 21 प्लस 6। अब ये चेक करना है कि इस साल कितना सब्सक्रिप्शन ऐसा है जो एक्रू तो हुआ लेकिन रिसीव नहीं हुआ। अगर वो दिया तो वो भी आपको इस साल के सब्सक्रिप्शन ड्यू निकालते समय ऐड करना है, और अगर वो नहीं दिया तो हम ये मानेंगे कि इस साल जितना एक्रू हुआ वो तो रिसीव हो ही गया। तो मालिक इस क्वेश्चन में अगर आपको कोई Outstanding subscription for the year ended नहीं दिया तो आपको सिर्फ क्या करना है, subscription received during the year for the year plus opening advance subscription. अच्छा, 2019 के लिए अगर आपको 2018 में कोई पैसा मिला है तो स्वाभाविक है ना, ये इस साल एडवांस मिला जो अगले साल एक्रू होगा, तो ये इस साल की लाइबिलिटी है। ठीक है सरकार। और आगे देखो, एंट्रेंस फीस 38,000 मिला है। देखो मालिक, अगर क्वेश्चन साइलेंट हुआ तो अपन लोगों ने डिस्कस किया था कि एंट्रेंस फीस को हमेशा कैपिटल नेचर का मानना है, क्योंकि ये सिर्फ आपको मेंबर बनने के लिए पे करना पड़ता है, इसके बदले में npo कोई सर्विसेज नहीं दे रहा, तो ये पूरा कैपिटल नेचर का माना जाएगा। चलो और आगे, लॉकर रेंट के 7,000 मिले, क्या मानेंगे कि 7,000 में सबसे पहले तो पुराने 2,400 मिले, तो मतलब इस साल के लिए कितने मिले, सात माइनस दो पांच, चार हजार छह सौ रुपए इस साल के लिए मिले हैं। अब अगर कोई क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग लॉकर रेंट नहीं है तो आप ये मानेंगे कि इस साल जितना लॉकर रेंट एक्रू हुआ उतना रिसीव हो गया। चलो और आगे, sale proceed of old newspaper. अब सर भंगार बेचा है, अब भंगार में थोड़ी कोई आउटस्टैंडिंग होता है या प्रीपेड होता है, तो ये तो जितना रिसीव हुआ उतना ही एक्रू हुआ है, ये पूरा amount as it is income expenditure में जाएगा। और मिसलेनियस इनकम, सरकार इसके तो आपको हेड भी नहीं पता कि किस नाम से आया, तो ये पूरा की पूरा जितना रिसीव होता है उतना ही अर्न माना जाता है, तो ये भी अमाउंट पूरा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आएगा। अब चलो पेमेंट साइड देखें, तो पेमेंट साइड आपने पहले लिखा है बाय एक्सपेंसेस और उसके अंदर ब्रेकअप दिया है फोर सत्रह एंड फोर अठारह। इसका मतलब आपकी ओपनिंग बैलेंस शीट में जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस थे 14,000, उसमें से आपने इस साल 12 तो चुका दिए, यानी पुराने 14 में से अभी भी 2000 बकाया है, तो जो क्लोजिंग बैलेंस शीट बनेगी उसमें 2000 रुपए लास्ट ईयर का outstanding expenses as it is आएगा। इस साल के लिए आपने इस साल जो पेमेंट करा वो 20,000 है। अब अगर क्वेश्चन बता दे कि इस साल का इस पेमेंट के अलावा कुछ और आउटस्टैंडिंग है तो वो भी बैलेंस शीट में जाएगा, अदरवाइज आपको ये मानना पड़ेगा कि ड्यूरिंग द ईयर जितना खर्चा पे किया उतना ही ड्यू हुआ था और ये पूरा 20,000 as it is income and expenditure में चला जाएगा। लेकिन अगर क्वेश्चन बोल दे कि 2018 के लिए इतना अमाउंट और आउटस्टैंडिंग है, तो फिर आप क्या बोलोगे कि सरकार देखो इस साल के लिए हमने 20,000 पे कर दिया और इस साल का 20,000 पे करने के बाद एक्स अमाउंट मान लो 10,000 और बकाया है, तो ड्यू कितना हुआ 20 प्लस 10 30, क्योंकि इन्होंने क्या है लास्ट ईयर की चीजें बिल्कुल एक्सक्लूसिवली अलग से कर रखी हैं, तो आपको इसे इसमें मर्ज करने की जरूरत नहीं। चलो सरकार अगर ये नहीं मिलता और सीधे वो बोलते ये, तो फिर अपन मालूम क्या मानते हैं कि इस 32,000 में सबसे पहले हमने पुराने 14,000 पूरे चुकाए, अगर क्वेश्चन नहीं बोलता तो, लेकिन आज तो उसने चीख चीख के बोला है कि इस 14 में से सिर्फ 12 ही पे हुए हैं, तो 2000 तो as it is balance sheet में एज ए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस फिर से आगे बढ़ा दिए जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं सरकार, रिसिप्ट एंड पेमेंट साइड में पेमेंट साइड क्या लिखा है बाय लैंड, और सरकार ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रिसिप्ट पेमेंट कोई परहेज नहीं करता, कोई मतभेद नहीं करता, चाहे तुम कैपिटल हो या रेवेन्यू हो, लेकिन इनकम एक्सपेंडिचर का मतलब है तो ये पूरा की पूरा लैंड कहां जाएगा बैलेंस शीट में। और मजेदार बात यह है कि जमीन पे तो डेप्रिसिएशन भी नहीं लगता, तो यही पूरी value as it is balance sheet में छाप दी जाएगी। और आगे मिसलेनियस एक्सपेंसेस सौ आपने पे करे हैं और मिसलेनियस एक्सपेंसेस के नाम से आपकी ओपनिंग बैलेंस शीट में कोई आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड नहीं है। तो अगर कोई क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग या प्रीपेड नहीं हुआ तो ये पूरा पूरा as it is income and expenditure में जाएगा। और सरकार इंटरेस्ट चार हजार आपने पे किया है, बहुत अच्छी बात है। तो अब अगर क्वेश्चन आपको बता दे कि भैया कितना ब्याज ड्यू हुआ तब तो ठीक है, नहीं तो आपको मानने का हक है कि जितना पे किया उतना ही ड्यू हुआ था। तो ये पूरा की पूरा चार हजार एज इट इज आपके इनकम एक्सपेंडिचर में डेबिट आ जाएगा। और मालिक, मालिक और लिखा है by balance carried down cash in hand अठारह तीन सौ। मालिक सुनो, इस पूरे क्वेश्चन में पेमेंट साइड लोन का कोई पेमेंट नहीं हुआ, क्रेडिटर का कोई पेमेंट नहीं हुआ और रिसिप्ट साइड भी कोई नया लोन नहीं मिला। इसका मतलब जितना ओपनिंग लोन था वो as it is closing balance sheet में छप जाएगा, जितना ओपनिंग क्रेडिटर था उतना क्लोजिंग बैलेंस शीट में भी एज इट इज छाप दिया जाएगा। चलो और आगे पढ़ते हैं। वैसे तो खत्म हो गया question. You are required to prepare income and expenditure account for the year ended thirty first March eighteen and the balance sheet on thirty first March eighteen. Working should form part of your answer. Working के नाम पे आपने दिया क्या है जो उसका हम नोट बनाएंगे, कोई नोट है ही नहीं है इसके अंदर, सब चीजें हम डायरेक्टली कवर कर लेंगे। अब हंसी आ रही सुन के, वर्किंग के नाम पे सारी वर्किंग तो आपने कर दी, तो हमें वर्किंग करने की बची जरूरत ही नहीं बची, क्योंकि आपने पूरी वर्किंग पहले करके दे दी है, सारे बाइफर्केशन पहले करके दे दिए, तो अपने पास कोई बहुत ज्यादा वर्किंग नोट मिलेंगे नहीं। तो धड़ाधड़ इस क्वेश्चन को अगले दस से पंद्रह मिनट में खत्म करेंगे अपन, ठीक है। चलो सबसे पहला काम क्या करें, सबसे पहला काम है बैलेंस शीट खाली करो। अब बैलेंस शीट में क्या क्या है वो देखो। तो कैपिटल फंड बताओ भैया, बैलेंस शीट में कैपिटल फंड अगर यहां दे रखा है ओपनिंग में, तो ये अगले साल की यानी क्लोजिंग बैलेंस शीट में ओपनिंग बन जाएगा। तो ये लिखा मैंने बैलेंस शीट में, क्लोजिंग बैलेंस शीट में, ये छाप दिया सरकार अपन ने ओपनिंग बैलेंस। अब अगला डाटा है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस। तो इस साल जो सब्सक्रिप्शन एक्रू होगा उसमें ये पैसा मिलेगा नहीं, क्योंकि ये पैसा हमको लास्ट ईयर ही मिल चुका था और हमने पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया है। तो मालिक अब सुनो, इस साल का सब्सक्रिप्शन मिला है इक्कीस हजार, हम मानेंगे इस साल का सब्सक्रिप्शन इस साल ही रिसीव हुआ और ड्यू हो गया। और छह हजार चूंकि लास्ट ईयर ही मिल चुका था, तो लास्ट ईयर ही आपकी लाइबिलिटी था, इस साल वो सेवाएं ले लेंगे तो आपकी इनकम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो चलो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में लिखते हैं बाय सब्सक्रिप्शन। मालिक सत्ताईस हजार रुपए आपने यहां लिख दिए। समझना, अभी तक जितने क्वेश्चन मिलते थे वहां पे चौबीस हजार पूरा एसेट्स मिलता था, ब्रेकअप नहीं मिलता था। और जब ब्रेकअप नहीं मिलता था तो आप क्या करते थे, पूरी वो टेबल बनाते थे, ड्यू, आउटस्टैंडिंग, एडवांस, एडवांस सब कुछ लिखते थे। लेकिन आज यहाँ पे कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन ने वो सारे होमवर्क करके दे दिए। तो अब तो आप ये देखो कि सब्सक्रिप्शन फॉर द ईयर कितना मिला है ड्यूरिंग द ईयर, सुनना बहुत ध्यान से, जब क्वेश्चन बोले subscription receive during the year तो उसमें सबका इंपैक्ट आ गया, एडवांस का भी और आउटस्टैंडिंग का, तो फिर आपको ब्रेकअप करना पड़ेगा, receive during the year plus closing outstanding minus opening outstanding plus opening advance minus closing advance. लेकिन अगर क्वेश्चन बोले subscription received for the year, तो उसने बहुत क्लियर बोला कि ये वो सब्सक्रिप्शन है जो इस साल ड्यू हुआ है और इस साल के लिए ही मिला है, तो फिर आपको वो वाला फंडा नहीं लगाना पड़ेगा, क्योंकि फॉर द ईयर में आपका ओपनिंग, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग शामिल नहीं है, इसमें फॉर द ईयर में क्लोजिंग एडवांस भी शामिल नहीं है। तो अब आपको ड्यू निकालने के लिए सिर्फ दो चीजें करना है, एक subscription received for the year, प्लस ओपनिंग एडवांस क्योंकि वो इस साल एक्रू होगा, और प्लस क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग क्योंकि वो ऐसा है जो एक्रू तो हुआ लेकिन मिला नहीं। अब मजेदार बात यह है कि इस क्वेश्चन में क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग है ही नहीं, तो कुल मिला के दो चीज आएंगी ड्यू निकालने में, एक subscription receive for the year plus opening advance subscription. ठीक है सरकार। अब मालिक आगे सुनो, लास्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन था 3800 और लास्ट ईयर का पैसा जो इस साल रिसीव हुआ वो है 2000, तो 3800 में से 2000 तो मिल गया, लेकिन 1800 स्टिल मिलना बाकी है। और चूंकि पूरा क्वेश्चन हमने पढ़ लिया, इस साल का कोई सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग नहीं है, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में कुल मिला के बस एक आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आएगा। कौन सा? जो लास्ट ईयर का मिलना बाकी था और इस साल भी पूरा नहीं मिल सका। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में एसेट साइड, तो इस साल के बैलेंस शीट में क्लोजिंग बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन 1800 आ गया। अब इसके बाद आगे सुनो, सब्सक्रिप्शन जो 19 के लिए इस साल मिला है, स्वाभाविक है वो पिछले साल के तो मिला नहीं होगा, अगले साल के लिए मिला होगा। 19 के लिए सब्सक्रिप्शन 18 में मिला, तो मतलब सिंपल है कि ये मेरी आज लाइबिलिटी है, इसको मैं आज इनकम नहीं बोल सकता, तो ये as it is balance sheet में चला जाएगा। तो बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड एडवांस सब्सक्रिप्शन में लिख देते हैं। बैलेंस शीट में अगला कंटेंट लिखा था चौदह हजार रुपए का आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, जिसके बारे में बोला गया कि इस साल आपने 12,000 पे कर दिया, लेकिन इस साल कितना आउटस्टैंडिंग इसके बारे में कुछ नहीं बोला गया, तो आपको ये मानना है कि इस साल जितना ड्यू हुआ उतना पे हो गया, लेकिन फिर भी ओपनिंग के 14 में से 12 ही पे हुए हैं, तो 2000 तो अभी बाकी है। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितने आएंगे पुराने वाले, उसमें से 2000 अभी भी बकाया हैं, तो छापो। और इस साल का खर्चा तो पूरा एज it is दे रखा है और कोई एडवांस या कोई क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग के बारे में नहीं बोला गया है, तो ये पूरे 20,000 रुपए एज it is आप इनकम एक्सपेंडिचर में छाप दो। चलो मालिक, आपने बैलेंस शीट में कैपिटल फंड का ओपनिंग छाप दिया, सब्सक्रिप्शन एडवांस इस साल एडजस्ट कर लिया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के जो पे कर दिए उसके बाद जो बचे हुए बैलेंस है वो क्लोजिंग बैलेंस में छाप दी है। लोन और सन्ड्री क्रेडिटर्स के बारे में हम डिस्कशन कर चुके हैं कि इसमें कोई मूवमेंट ड्यूरिंग the year नहीं हुआ, तो जो ओपनिंग बैलेंस है वही as it is closing balance बन जाएगा। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में लोन 40,000 और क्रेडिटर 10,000। चलिए मालिक, ओपनिंग बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड पूरी खाली हो गई। अब असेट साइड की बात करें तो एसेट्स में पहली एसेट्स है बिल्डिंग, और हमने पढ़ा कि इस साल हमने जमीन भी खरीदी 40,000 की, और जमीन तो डेप्रिशिएट होती नहीं है, और बिल्डिंग पे डेप्रिसिएशन लगना था लेकिन उसका रेट दिया नहीं है, तो हम झक मार कर भी डेप्रिसिएशन नहीं लगा पाएंगे। तो क्लोजिंग लैंड बिल्डिंग कितनी होगी, ओपनिंग 1.5 लाख, 40,000 का एडिशन, दोनों मिला के एक नब्बे, तो बैलेंस शीट में 1,90,000, तो बिल्डिंग भी कवर हो गई, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन भी कवर हो गया। हाँ, आउटस्टैंडिंग लॉकर रेंट ये मिलना बाकी था लास्ट ईयर का इस साल, और इस साल हमको कुल लॉकर रेंट मिला था 7,000 का, तो हम मानेंगे कि 7,000 में सबसे पहले तो पुराने 2,400 मिल गए, तो जो बाकी बचा वो इस साल का लॉकर रेंट था जो इस साल एक्रू हुआ और रिसीव हुआ, क्योंकि क्वेश्चन में आपको कहीं पर भी नहीं लिखा है कि कोई क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग लॉकर रेंट है। तो लॉकर रेंट क्या है, इनकम है, इनकम है तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्रेडिट 7,000 माइनस 2,400। तो मालिक लॉकर रेंट के 4,600 हमने एज ए इनकम बुक कर ली, और क्लोजिंग बैलेंस शीट में लॉकर रेंट का कुछ भी नहीं जाएगा क्योंकि लॉकर रेंट का कोई क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग हमारे लिए क्वेश्चन में इन्फॉर्म नहीं किया गया है। चलो और बैलेंस शीट की असेट्स देखते हैं।
आउटस्टैंडिंग लॉकर रेंट के बाद आपका कैश है, तो सर कैश तो जो लास्ट ईयर का था वो हमारी ओपनिंग रिसिप्ट पेमेंट में आ गया, और रिसिप्ट पेमेंट का जो क्लोजिंग है चलो वो छाप दो बैलेंस शीट में। तो बैलेंस शीट में क्लोजिंग कैश इन हैंड 18,300। इसके साथ आपकी ओपनिंग बैलेंस शीट पूरी खाली हो गई। अब हमें रेफर करना है सिर्फ रिसीप्ट पेमेंट, और मजेदार बात यह है कि इस पूरे क्वेश्चन में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो जितने एडजस्टमेंट होने थे वो सब हो चुके हैं, यानी अब तो आपको पढ़ना है और छापना है। तो चलिए शुरू करते हैं। रिसीप्ट पेमेंट में सबसे पहले लिखा है ओपनिंग कैश, सर वो तो कैश है, असेट है, इनकम एक्सपेंडिचर थोड़ी आएगा। फिर अगले नंबर पर लिखा है सब्सक्रिप्शन, सर हम सब्सक्रिप्शन को घर तक छोड़ के आ चुके हैं बकायदा पूरा। आगे बढ़ो, टू एंट्रेंस फी, और अगर क्वेश्चन साइलेंट है, चूंकि क्वेश्चन पूरा साइलेंट हम पढ़ चुके हैं, तो ये पूरी पूरी एंट्रेंस फीस हम कैपिटल फंड में ऐड करेंगे। तो चलो बैलेंस शीट में कैपिटल फंड में ऐड करते हैं। अब एंट्रेंस फीस के बाद अगला हेड था लॉकर रेंट, सर हम वो भी ले चुके हैं, बहुत बढ़िया। अब sale proceed of old newspaper, सरकार जितना मिला है वो पूरी इनकम है, छाप दो, और मिसलेनियस इनकम भी एज इट इज छाप दो। इसके साथ अब आपका रिसिप्ट साइड पूरा कंप्लीट हो गया। अब पेमेंट साइड आते हैं। पेमेंट साइड का इंपैक्ट इनकम एक्सपेंडिचर में डेबिट साइड आएगा। तो पहला बाय एक्सपेंसेस, और मालिक हम इसको पहले ही टेक केयर कर चुके हैं, तो आगे बढ़ो बाय लैंड, सरकार टेक केयर हो चुका है और closing land building balance sheet में छप भी चुकी है। ओके, बाय इंटरेस्ट ये पे किया है और कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो हम मान सकते हैं कि जितना पे किया उतना ही ड्यू हुआ, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में टू इंटरेस्ट 4000 रुपी। और आगे पढ़िए सरकार, बाय मिसलेनियस एक्सपेंसेस छाप दो, and by closing cash bank वो आ चुका है बैलेंस शीट में, और नीचे कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन है नहीं, तो मालिक आपका, आपका इनकम एक्सपेंडिचर तैयार है और बैलेंसिंग फिगर में you will get the net surplus और डेफिशिट। तो चेक करते हैं, उठा लो कैलकुलेटर। सबसे पहले 27,000 प्लस 4,600 प्लस 1,000 प्लस 9,000, तो क्रेडिट का टोटल आ रहा है 41,600। अब 41,600 में माइनस करते हैं 20,000, माइनस करते हैं 4,000 और माइनस करते हैं 4,700, तो 12,900 का नेट सरप्लस आया and it will be added to capital fund. तो क्या लिख दें, to, to surplus carried down 12,900, और इसको लेके जाते हैं बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में इसको कैपिटल फंड में ऐड कर देंगे। अब जैसे ही, जैसे ही आप ये तीनों चीजें जोड़ेंगे और आउटर कॉलम में लिखेंगे, आपकी बैलेंस शीट उसी क्षण टैली। चलो देखते हैं, 12,900 प्लस 38,000 प्लस 106,200, ये आ रहा है 157,100 प्लस लोन के 40,000 प्लस 1,000 रुपये एडवांस सब्सक्रिप्शन प्लस 2,000 आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस प्लस 10,000 क्रेडिटर, तो 2,10,100 is the total of liability side. Check करते हैं असेट साइड का हिसाब क्या है, माइनस एक लाख नब्बे हज़ार माइनस अठारह सौ और माइनस अठारह हज़ार तीन सौ, and this is balance sheet bound to be tallied. और ये हो गई हमारी मालिक बैलेंस शीट। और इस प्रकार हमने फाइनली एग्जाम के सारे क्वेश्चन जो आज तक आपके इंस्टीट्यूट ने आपसे पूछे हैं हमने कर लिए। अब आप क्या बोलते हो, एक आध दो क्वेश्चन अपन आरटीपी के देख लें क्या? हाँ सरकार, एक आध दो तो देख ही लेते हैं, ज्यादा नहीं देखेंगे, लेकिन जो अच्छे हैं वो देख लेते हैं और जो घटिया हैं वो मैं आपको करने के लिए दे दूंगा। ठीक है, आप चाहो तो मैं एक काम ये कर सकता हूं कि उसका सॉल्यूशन बना के आपको मैं दे दूंगा, इतना कर सकते हैं ताकि इस चैप्टर की पूरी चीजें एक साथ एक जगह पे आपको अवेलेबल हो पाए, आपको बार-बार आरटीपी खंगालना ना पड़े। आरटीपी होती है 50-50 पेज की, और अगर ऐसी चार आरटीपीज देख रहे हो तो आपको 200 पेज स्क्रॉल करना है। तो मैं आपको वो आरटीपी अलॉन्ग विद सॉल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होगी। यानी ये पूरा npo पढ़ लिया, खत्म, 10 मार्क्स आपके डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, और वो क्वेश्चन आ रहा है आपके आरटीपी से। चलिए मालिक, मैं आप लोगों को आरटीपी के क्वेश्चंस भी करवा रहा हूं और आरटीपी के जितने क्वेश्चंस आज इस लेक्चर में बन जाएंगे उतना बढ़िया, और बाकी के सॉल्यूशन मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो मालिक मेरे सामने आरटीपी के एक क्वेश्चन ऐसा है जो दो दो बार आरटीपी में प्लेस किया गया है, अभी तक ऑल तो एग्जाम में आया नहीं है, तो इसके आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन में ऐसा क्या है जो दो दो बार आरटीपी में आ गया। एक्चुअली ये क्वेश्चन बहुत आसान है और ये 5 नंबर की व्यवस्था है, यानी अगर कभी आईसीएआई को लगा कि नहीं npo से 10 नंबर नहीं 5 नंबर का क्वेश्चन पूछेंगे तो वो बिल्कुल इसी क्वेश्चन को प्रिविलेज देंगे। चेक करते हैं। The following information of Messrs TT Club table tennis, अच्छा, are related for the year ended 31st March 18। Balances दे रखे हैं 1 अप्रैल 17 के और 31 मार्च 18 के, यानी ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंसेस हैं। Stock of sports material opening और closing, amount due for sports material यानी creditors for sports material 67,500 और 97,500 opening closing, subscription due opening closing यानी आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन और subscription received in advance opening और क्लोजिंग। मालूम है ये क्वेश्चन कहां जा रहा है? याद है अपन ने जो बेसिक क्वेश्चन उठाया था बार कंज्यूम, हाँ ये वही क्वेश्चन का एक पार्ट पूछ रहा है। अपन ने वहां पर निकाला था कि सबसे पहले बनाएंगे क्रेडिटर अकाउंट और वहां से निकलेगा क्या परचेस, वो परचेस लेकर जाएंगे अपन स्टॉक अकाउंट में और वहां से निकलेगा कंज्यूम। अब चूंकि वहां पे दारू पिला रहे थे और उसको अंदर पैसा मिल रहा था, यहाँ पे स्पोर्ट्स क्लब में वो सब्सक्रिप्शन लेंगे और साल भर खिलाड़ी खेलेंगे, यानी वो उसके लिए अलग से पैसा नहीं लेंगे, लेकिन स्टॉक तो कंज्यूम होगा और वो स्टॉक कंज्यूम होकर जाएगा कहाँ, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। तो आगे पढ़ते हैं, subscription received during the year. पिछले क्वेश्चन में क्या था, subscription received during the year for the year, तो फिर हमने वहां पर दो चीजों का एडजस्टमेंट नहीं लिया था। कौन कौन से, एक, एक ओपनिंग आउटस्टैंडिंग का, क्यों, क्योंकि उसका अलग से इंफॉर्मेशन था, और दूसरा क्लोजिंग एडवांस का, क्योंकि उसका भी अलग से इंफॉर्मेशन था। लेकिन जब क्वेश्चन बोले कि साल भर में कुल इतना सब्सक्रिप्शन मिला, तो फिर इसके अंदर चारों चीजें आएंगी, ओपनिंग क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग और ओपनिंग क्लोजिंग एडवांस। इसके अलावा payment for sports material during the year, definitely जब आपके पास क्रेडिटर हैं तो आप ये मानेंगे हमेशा कि हम सारा माल उधार खरीदते हैं, तो ये पूरा की पूरा पेमेंट कहां जाएगा, क्रेडिटर्स में। अब आगे क्या बोलते हैं, you are required to calculate the amount of subscription and sports material that will appear in income and expenditure account for the year ended 31st March 18 and also show how this item would appear in the balance sheet on 31st March 18. तो आपको सिंपल दो चीजें निकालना है, एक तो सब्सक्रिप्शन कितना ड्यू हुआ और दूसरा आपने कितना sports material during the year consume किया, क्योंकि वो इनकम एक्सपेंडिचर में जाएगा। और इसके अलावा उन्होंने ये भी पूछा कि ये आइटम बैलेंस शीट में कैसे आएंगे। तो मालिक बहुत सिंपल है, स्टॉक बैलेंस शीट में असेट साइड आएगा, तो क्रेडिटर्स बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड आएंगे, एडवांस सब्सक्रिप्शन लायबिलिटी में आएगा तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन असेट्स में आएगा। चूंकि दो बार आरटीपी में आ चुका है तो ये कभी भी आके एग्जाम में गिर जाएगा। अब देखते हैं कब गिरता है। तो चलिए सबसे पहले एक करते हैं subscription due during the year. पहले अपन पूरा लिख लेते हैं क्योंकि हमें पता है कि क्या क्या लिखना है, और फिर वैल्यू भर देंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। यस दोस्तों, मैंने फॉर्मेट बना लिया, calculation of subscription due during the year. क्या क्या लिखेंगे एक बार पहले रिपीट कर लेते हैं। सबसे पहले आएगा subscription received plus closing outstanding minus opening outstanding plus opening advance minus closing advance. तो बैलेंसिंग फिगर में subscription due during the year. अब मैं इसको बहुत तेजी से लिख देता हूं, ठीक है, फिर अपन इसकी वैल्यू भरेंगे। चलो दोस्तों, फॉर्मेट बना लिया, अब फिर इन द ब्लैंक्स भरते हैं। सबसे पहले subscription receive during the year है 3,75,000, ये लिख दिया 3,75,000। फिर क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, और क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है 16,500, तो माइनस कर दें ओपनिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन और माइनस करेंगे क्लोजिंग एडवांस सब्सक्रिप्शन। लिख दिया सरकार। अब उठा लो कैलकुलेटर, तो तीन पिछहत्तर प्लस क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग सोलह पाँच सौ माइनस ओपनिंग आउटस्टैंडिंग ग्यारह दो सौ पचास प्लस ओपनिंग एडवांस नौ हज़ार माइनस क्लोजिंग एडवांस पाँच हज़ार दो सौ पचास। तो subscription due during the year 3,84,000। ये हो गए मालिक आपके 5 में से 2 नंबर कंप्लीट। अब अगले 2 नंबर का है कि stock consumed of sports material, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो मालिक उसके लिए आपके पास 2 ऑप्शन है, या तो आप पूरा स्टेटमेंट फॉर्मेट बना लो या फिर आप खाते बनाओ। खाते बनाओगे तो पहले कौन सा खाता बनेगा? क्रेडिटर, और वहां से क्या निकलेगा? परचेस। वो परचेस जाएगा स्टॉक में और वहां से निकलेगा कंज्यूम, और कंज्यूम होके कहां जाएगा? इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। तो आपके आरटीपी में जब आप देखोगे तो वहां पे स्टेटमेंट फॉर्मेट में है, तो मैं आपको खाते के फॉर्मेट में बना देता हूं ताकि आपको दोनों चीजें मिल जाएं। कभी गलती से क्वेश्चन बोलते कि नहीं खाता बना के बताओ, तो एटलीस्ट आपके सामने खाता तो हो, बाकी स्टेटमेंट तो आपके पास ऑलरेडी आपके आरटीपी में एज ए सॉल्यूशन दे रखा है। तो चलिए दो खाते बनेंगे, पहला क्रेडिटर, पहला हमेशा क्रेडिटर बनेगा ताकि वहां से निकले परचेस, और वो जाएगा स्टॉक में तो वहां से निकलेगा कंजम्पशन। तो दो खाते, तो भैया ऐसा है कि हमने फॉर्मेट तो बना लिया है, अब कंटेंट पहले एक बार आपसे डिस्कस करूंगा, फिर उसके अंदर फॉर्मेटिंग में जाऊंगा। क्रेडिटर खाता, it's a liability and liability is having credit balance. तो क्रेडिटर का ओपनिंग आएगा बाय बैलेंस ब्रोट डाउन, तो क्लोजिंग आएगा टू बैलेंस क्रेडिट डाउन। अब अगर मैंने माल खरीदा तो आएगा बाय परचेस, और अगर मैंने पेमेंट करा तो आएगा टू कैश। तो मुझे क्या मिलेगा? ओपनिंग, क्लोजिंग और पेमेंट, तो बैलेंसिंग में आएगा बाय परचेस। और वो परचेस लेके मैं कहाँ जाऊंगा? स्टॉक खाते में। परचेस खाता नहीं बनेगा, स्टॉक खाता बनेगा। जब हम ट्रेडिंग बनाते हैं तो वहां पर trading account itself is a stock account, लेकिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर में चूंकि हम ट्रेडिंग नहीं बनाते तो यहाँ पे हम बाकायदा स्टॉक अकाउंट बनाते हैं और वहां से बैलेंसिंग फिगर में स्टॉक कंज्यूम कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, अब स्टॉक अकाउंट में क्या आएगा? Sir stock is a real account, तो opening start with debit plus purchase यानी डेबिट, क्रेडिट में क्लोजिंग, तो बैलेंसिंग फिगर में कंज्यूम, और वो जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। चलो वापस से मैं फॉर्मेटिंग कर रहा हूं जल्दी से। चलिए अब पढ़ते हैं बैलेंसेस। सबसे पहले क्रेडिटर का ओपनिंग, मालिक क्रेडिटर का ओपनिंग है सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड, क्रेडिट में लिख दिया, तो क्लोजिंग डेबिट में छाप दो। सिमिलरली स्टॉक का ओपनिंग डेबिट में आएगा तो क्लोजिंग क्रेडिट में आएगा, एंड that comes to एक लाख बारह हजार पांच सौ। अब चाबी खुलेगी पेमेंट से, और क्वेश्चन बोल रहा है कि पेमेंट क्या है दो पच्चीस। जब पेमेंट करोगे तो क्रेडिटर कम होंगे, क्रेडिटर बढ़े तो क्रेडिट, कम हो तो डेबिट। तो क्रेडिटर अकाउंट के डेबिट में टू कैश, क्रेडिटर अकाउंट के डेबिट में टू कैश। अब क्रेडिटर में क्या क्या है सरकार? मौका और दस्तूर दोनों है, क्योंकि ओपनिंग भी है, क्लोजिंग भी है और पेमेंट भी है। आइडियली बहुत सारी चीजें आती हैं क्रेडिटर खाते में, लेकिन मेनली अगर अपन बात करें चार चीजें आती हैं, ओपनिंग, परचेस, पेमेंट, क्लोजिंग। मेरे पास है ओपनिंग, क्लोजिंग और पेमेंट, तो बैलेंस में आ गया परचेस। परचेस मत लिखना, परचेस लिखते हैं जब हम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं, परचेस खाता वहां बनता है, यहाँ पे बनता है स्टॉक अकाउंट। तो यहाँ पे आप लिखेंगे by stock of sports material account या बाय स्टॉक अकाउंट। उठा लो कैलकुलेटर, यस, दो पच्चीस plus ninety seven five hundred minus sixty seven five hundred, तो ये आता है दो लाख पचपन हजार। अब मालिक ये दो पचपन यहां से उठ के जाएगा यहां, और क्या लिखेंगे? अगर वहां पे लिखा है बाय स्टॉक तो यहां पे लिखेंगे टू क्रेडिटर्स और अमाउंट दो पचपन। अब आपके पास स्टॉक अकाउंट में परचेस है, ओपनिंग है, क्लोजिंग है, तो opening plus purchase minus closing, वहां पे बोलते हैं सीओजीएस, यहाँ पे बोलेंगे कंज्यूम, क्योंकि यहाँ पे माल बिक नहीं रहा है बल्कि यूज हो रहा है। तो मालिक दो पचपन प्लस पचहत्तर माइनस एक बारह पाँच सौ, यह आ गया two one seven five hundred. क्या लिखेंगे? By income and expenditure account, क्या बोलेंगे इसको? कंज्यूम्ड, और ये आएगा बैलेंसिंग फिगर में। तो मालिक ये हो गए दो प्लस दो चार नंबर। अब उसने क्या पूछा कि बैलेंस शीट में कैसे प्रेजेंट करेंगे, तो मालिक बैलेंस शीट में सिंपल सी तो बात है। अच्छा, बैलेंस शीट की बाकी चीज़ें आपको पता है क्या? नहीं सरकार, हमें बस लिमिटेड चीज़ें पता है। तो वहां पे आप लिखना एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट। क्या लिखेंगे? Extract of balance sheet. Extract का मतलब क्या हुआ कि जितनी बातें हमें पता है हम बस उतनी लिख रहे हैं, बैलेंसिंग करके टोटल करके नहीं आएंगे। तो मालिक अब एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट, सबसे पहले लिखो इसमें क्लोजिंग स्टॉक, कहां पे लिखोगे? असेट साइड, और वो है 1,12,500। तो क्लोजिंग क्रेडिटर आएंगे liability side and they are 97,500। फिर आएगा आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन असेट साइड और एडवांस सब्सक्रिप्शन लायबिलिटी साइड। चलो देखें कितना कितना है। तो क्लोजिंग एडवांस सब्सक्रिप्शन है 5250 और, और, और आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है 16,500। कृपया करके, कृपया करके टोटल लगा के मत आ जाइएगा, क्योंकि आपको नहीं पता कि इस बैलेंस शीट के बाकी कंटेंट क्या है। तो जब आपको ये नहीं पता कि बाकी कंटेंट क्या है, तो आपको जो पता है आपने लिख दिया, बस आपका काम खत्म। अब आपको टोटल या बैलेंसिंग करने की जरूरत नहीं है। तो मालिक ये क्वेश्चन मैं बहुत दृढ़ता से तो नहीं बोल सकता कि एग्जाम में आ सकता है, हाँ, लेकिन अगर एग्जामिनर को कभी npo से 5 नंबर पूछने रहे, और चूंकि ये दो बार आरटीपी में आ चुका है नवंबर 90, आ, और चूंकि ये दो बार आरटीपी में आ चुका है नवंबर 20 और नवंबर 18 में, तो बिल्कुल इसके चांसेस हैं कि एग्जाम में ये कभी भी पूछा जा सकता है। यानी एकदम ये अलर्ट मोड पे रखा हुआ क्वेश्चन है, कभी भी आएगा और आके एग्जाम में टपक जाएगा। तो चलिए मालिक, ये हो गया आपका नवंबर 20 और नवंबर 18 का आरटीपी। अब हम npo का और कोई क्वेश्चन देखते हैं। अब हम npo का कोई और क्वेश्चन देखते हैं जो आरटीपी में आया था, जो मुझे लगता है कि आपको करवा ही देना चाहिए, और वो आ रहा है अगला क्वेश्चन आपके आरटीपी से मई 20 सीरीज का। और ये क्वेश्चन एक्चुअली npo का नहीं है, बल्कि ये क्वेश्चन है किसी प्रोफेशनल का। प्रोफेशनल मतलब वो जो माल नहीं बेचते बल्कि सेवाएं देते हैं, जैसे हम आप, जो भविष्य में आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने वाले हैं, मैं बन चुका हूं, मैं आपको सर्विसेज दे रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं। मैं अगर सीए की प्रैक्टिस करता तो मैं अपने क्लाइंट को सर्विसेज देता, उनका ऑडिट करता, उनके टैक्स रिटर्न भरता, उनको प्रोजेक्ट फाइनेंस दिलाता, ये सब काम करता। कोई डॉक्टर है तो डॉक्टर इलाज कर रहा है, अपनी प्रैक्टिस चला रहा है, किसी हॉस्पिटल में ऑक्यूपाइड है, तो ये लोग कौन है? Service provider. And service provider are not preparing trading and profit and loss account, क्योंकि वो माल बेच नहीं रहे, वो सेवाएं दे रहे हैं। तो they also prepare income and expenditure, receipt and payment account. तो यहां पर भी आपको वही रूल लगाने हैं जो आप npo में लागू करते थे। ये क्वेश्चन आपके मई 20 आरटीपी में आया है, यानी ये एकदम बर्निंग क्वेश्चन है, कभी भी एग्जाम में आके गिर सकता है। क्योंकि आपने तैयारी कर रखी है आरटीपी में, क्योंकि आपने तैयारी कर रखी है npo की, और ये आ जाएगा प्रोफेशनल का, तो एकदम से गड़बड़ ना हो जाए। क्योंकि आपके ही सिलेबस में final account of sole proprietor है, तो सोल प्रोप्राइटर में कोई ये फॉर्म भी तो चला सकता है जो सर्विस प्रोवाइड कर रही है, इसलिए ये क्वेश्चन बेहद अहम हो जाता है, इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन करवा रहा हूं। अब ध्यान से शांतिपूर्वक इस क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे, आराम से बनेगा, कोई दम नहीं है, क्योंकि इसमें रूल वही लगेंगे, फाइनल अकाउंट वाले भी और कुछ npo वाले भी। npo में क्या बनता है? रिसिप्ट पेमेंट, इनकम एक्सपेंडिचर, तो यहां पर भी रिसिप्ट पेमेंट, इनकम एक्सपेंडिचर बन रही है। चलो देखते हैं। Doctor Dinesh after retiring from the government service Started private practice on first April 18। ये डॉक्टर साहब बड़े बुजुर्ग डॉक्टर साहब हैं, अपने जॉब से सरकारी अस्पताल से रिटायर हो चुके हैं और अब उन्होंने अपनी खुद की प्रैक्टिस स्टार्ट की है, ठीक है। With rupees 1 lakh of his own and rupees one lakh fifty thousand borrowed at an interest of 12% per annum on the security of his life policy. Doctor साहब बड़े जुझारू हैं, इन्होंने 1 लाख तो अपनी पूंजी लगाई, एंट्री हो जाएगी cash bank account debit to capital, और 1.5 लाख रुपए का लोन लिया और उसकी सिक्योरिटी में अपनी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी रख दी और इस लोन पर 12% से ब्याज एक्रू होता है, तो 1.5 लाख का 12% 18,000 रुपए का ब्याज एक्रू होगा साल, साल भर के दौरान। तो 1.5 लाख पर 12% से 18,000 का ब्याज एक्रू होगा साल भर के दौरान। अब अगर आपने इतना पे नहीं करा, देखेंगे रिसिप्ट पेमेंट, अगर इतना पे कर दिया तो मतलब क्या, ड्यू एंड पेड सेम। लेकिन अगर मान लो पे करा है 15,000 तो आप क्या करोगे, खर्चा तो वो करोगे 18 का, चूंकि 15 पे कर दिए तो 3,000 बैलेंस शीट में ऐसे लाइबिलिटी शो करोगे, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन लोन्स। चलो और आगे पढ़ते हैं। His accounts for the year were kept on a cash basis. वो रख सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, सर्विस प्रोवाइडर रखते हैं जनरली, लेकिन हम जब अकाउंट करते हैं तो हम तो मर्केंटाइल बेसिस पे करते हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, इस कैश बेसिस को मर्केंटाइल में कन्वर्ट करते हुए इनकम एंड एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट बनाना पड़ेगी। वैसे भी हम पढ़ चुके हैं कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर हमेशा एक्रूअल बेसिस, मर्केंटाइल बेसिस पे बनता है। चलो और पढ़ते हैं आगे। The following is his summarised cash account. Cash account दिया यानी रिसिप्ट पेमेंट दे दिया। सबसे पहला काम है ओन कैपिटल, ठीक है। लोन, हाँ ये भी आया था। लोन में जब पैसा आएगा तो एंट्री क्या करोगे, cash account debit to loan. अच्छा, प्रिस्क्रिप्शन फीस, ये लोगों को जैसे डिस्पेंसरी खोली, क्लिनिक खोली, तो लोग बाग आते हैं और लोग बाग आते हैं तो जो फीस लेते हैं उसको टेक्निकली प्रिस्क्रिप्शन फीस बोलते हैं। तो ये इसके प्रोफेशन की इनकम है, यस ये आएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में। और आपने कभी देखा है कि कोई क्लिनिक पे मरीज गया और वो डॉक्टर को फ्री में दिखा के जाता है या उधारी में दिखा के जाता है? सरकार ऐसा कभी नहीं होता। डॉक्टर की हिसाब बहुत बढ़िया है, सीए के हर काम उल्टा ही होता है। सीए के यहाँ सर्विसेज ले लेते हैं और पैसा आता है आराम से, लेकिन डॉक्टर साहब के यहाँ चूंकि मजबूरी में गए हो तो यहाँ पे पहले पैसे देना पड़ता है और फिर वो आपकी नब्ज चेक करता है। तो यहाँ पे आपको डेटर नहीं मिलेंगे क्योंकि जितने भी मरीज आएंगे वो बाकायदा भोग चढ़ाएंगे और उसके बाद ही नब्ज दिखाएंगे। तो ठीक है, आपको 3,30,000 की प्रिस्क्रिप्शन फीस मिली है, ये आपके business प्रोफेशन की इनकम है, इनकम एक्सपेंडिचर में क्रेडिट होगी और यहाँ पे कोई डेटर हो गई नहीं। चलो और आगे, विजिटिंग फीस। हाँ, अब जैसे इनके कोई मरीज आया और मरीज को चेक किया और उन्होंने बोला नहीं है इसकी हालत खराब है, इसको अस्पताल में भर्ती करो, वो मरीज पहुंच गया अस्पताल। अब ये अस्पताल जाते हैं और उसको सुबह सुबह या दोपहर में या शाम को दो बार चेक करके आते हैं और उसके बदले में लेते हैं वो विजिटिंग फीस। तो ये भी इनकी business प्रोफेशन की इनकम है, तो ये भी इनकम एक्सपेंडिचर में आएगी और ये भी उधारी में नहीं चलेगी। आगे फी फ्रॉम लेक्चर, बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे ये, तो इन्होंने जो ज्ञान का खजाना इकट्ठा कर रखा था अपनी पूरी प्रैक्टिस के दौरान, तो ये किसी मेडिकल कॉलेज में भी जाते थे और वहां पर जाके लेक्चर्स दे के आते थे और उसके बदले में उनको मिले थे बारह हजार। यानी ये भी उन्होंने मेहनत करके अपने प्रोफेशन की सर्विसेज प्रोवाइड करके कमाया है। अब आखिरी पॉइंट क्या है? Pension received. ये पेंशन क्या थी? ये तो वो जो पुरानी नौकरी कर चुके थे उसकी रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली पेंशन थी। यानी अगर ये प्रैक्टिस नहीं करते, अगर ये अपनी क्लिनिक नहीं खोलते, अगर ये कोई काम नहीं करते तो भी इनको आती। यानी ये इनकी प्रोफेशनल इनकम नहीं है, बल्कि ये जो पुराने जॉब से रिटायर हुए हैं, सैलरी से रिटायर हुए हैं, उसकी पेंशन है। तो ये इनकी कैपिटल नेचर की प्राप्ति है। अब अगर ये पैसा ये अपने क्लिनिक में, ये अपने business में एम्प्लॉय करते हैं तो इसे एडिशनल कैपिटल माना जाएगा, क्योंकि ये पेंशन इनको तब भी आती जब ये कोई काम नहीं करते और घर पे जाके बढ़िया रिक्लाइनिंग चेयर पे बैठ के अपनी बीवी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते, तो भी उनको ये पैसा मिल रहा था। यानी ये पैसा इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि उन्होंने क्लिनिक चालू करी है, ये पैसा उनको इसलिए मिल रहा है क्योंकि ये रिटायर हो चुके हैं। तो this is basically capital contribution. मैंने जब अपने रेगुलर बैचेस में, फेस टू फेस बैचेस में टेस्ट लिए और बिना समझाए क्वेश्चन टेस्ट में दिया, तो 70% बच्चों ने इसको, इस इनकम को इनकम एंड एक्सपेंडिचर में शामिल किया था। ध्यान रखना, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर का कंटेंट नहीं है, क्योंकि ये उनके प्रोफेशन से रिलेटेड प्राप्ति नहीं है, बल्कि ये उनके जो पुरानी जॉब थी उसकी रिटायरमेंट की पेंशन है। तो ये पेंशन कभी भी इनकम एंड एक्सपेंडिचर में नहीं आएगी, ये कैपिटल में जाएगी, क्योंकि इन्होंने अपना पर्सनल पैसा अपने business में लगा दिया है। Business का कैश अकाउंट है, तो मतलब business में पर्सनल पैसा लग गया, यानी दो बार पैसा लगाया, एक बार जब क्लिनिक चालू करी तब, और एक बार जो पेंशन का पैसा आया वो भी पूरा इन्होंने business में लगा दिया है। तो this is considered as additional capital. चलो मालिक और आगे बात करते हैं। डॉक्टर साहब हैं, क्लिनिक खोल रखी है, उन्होंने मेडिसिन परचेस करी। अब इतनी मेडिसिन परचेस करी है, जरूरी नहीं है पूरी कंज्यूम हो जाए, तो जितनी कंज्यूम होंगी वो आएंगी इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, और जितनी मेडिसिन और जितनी मेडिसिन अनकंज्यूम रह जाएंगी वो जाएंगी बैलेंस शीट में असेट साइड। ठीक है, सर्जिकल इक्विपमेंट सरकारी फिक्स असेट्स है, अभी तक तो ये हॉस्पिटल में नौकरी कर रहे थे तो वहां के इक्विपमेंट यूज कर रहे थे, लेकिन अब जो उन्होंने क्लिनिक खोली तो इसके लिए सर्जिकल इक्विपमेंट खरीदने पड़े, और ये business प्रोफेशन की असेट है, तो ये जाएगी बैलेंस शीट में। हाँ, इसका डेप्रिसिएशन इनकम एक्सपेंडिचर में आएगा। फिर इसके बाद मोटर कार, भाई ये विजिटिंग करने जाते हैं, अस्पताल अस्पताल जाते हैं तो उसके लिए गाड़ी लगती है, तो गाड़ी खरीद ली इन्होंने, और चूंकि ये business का इनकम एक्सपेंडिचर है और चूंकि ये business का रिसिप्ट पेमेंट है, तो मान रहे हैं कि मोटर कार business ने खरीदी है, तो ये business की बैलेंस शीट में आएगी। अगर यही मोटर कार पर्सनल होती तो मैं इसको ड्राइंग मानता। ओके, अब मोटर कार खरीद ली तो उसको चलाने के खर्चे हुए साठ हजार। फिर इसके अलावा इन्होंने कोई कंपाउंडर रखा होगा, कोई रिसेप्शनिस्ट रखी होगी तो उसको सैलरी दी। फिर क्लिनिक का किराया चुकाया, यानी खुद की जगह नहीं है।
फिर इन्होंने घर के भी खर्चे करे और घर के खर्चे भी क्लिनिक के बैंक से ही पे करें, तो this is basically drawing account. Okay, फिर हाउस होल्ड फर्नीचर खरीद के लाए, सरकार ये तो क्लियर लिखा है घर का फर्नीचर है, और पेमेंट कहां से कराए, business के बैंक से, तो ये ड्रॉइंग में जाएगा। और आगे एक्सपेंसेस ऑन डॉटर्स मैरिज, अच्छा इन्होंने रिटायरमेंट के बाद अपनी बिटिया के हाथ भी पीले करे, हाँ जी हाथ पीले करे और उसकी शादी में खर्चा किया एक लाख सात हजार पांच सौ, ड्रॉइंग है। Business एक लाइन बोलेगा ड्रॉइंग, वो इतनी लफड़ेबाजी नहीं करता कि ये कौन सा खर्चा है, सिंपल बात, पर्सनल है, खत्म बात, ड्राइंग में जाएगा। और आगे इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन अठारह हजार, ओके हमने कैलकुलेट भी किया था कि अठारह हजार रुपये ब्याज एक्रू हो रहा है और पे भी इन्होंने अठारह किया, यानी जितना ब्याज एक्रू हुआ उतना ही पे किया, यानी यहां पर कोई आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट नहीं आएगा। आगे balance at bank, balance sheet में जाएगा और कैश इन हैंड ये भी बैलेंस शीट में जाएगा। तो सरकार हमने इसका पूरा कैश के ट्रांजैक्शन पढ़ लिए। अब आगे बात करते हैं, one third of motor expenses may be treated as applicable to private use of car. अब भैया कार तो ले ली, क्या मैडम के साथ घूमने नहीं जाएंगे? तो ये क्या, तो मैडम के साथ जब घूमने जाएंगे तो वो तो पर्सनल हो जाएगा। चूंकि मोटर कार के पूरे खर्चे आपने यहां business के बैंक से पे करे हैं, तो अब इसका जितना हिस्सा आएगा कितना, साठ हजार का वन थर्ड बीस हजार, ये ड्राइंग कहलाएगा, और टू थर्ड चालीस हजार, ये आपकी प्रोफेशनल सर्विसेज के खर्चे कहलाएंगे। तो चालीस जाएंगे इनकम एक्सपेंडिचर में और बीस जाएंगे कैपिटल में माइनस या ड्राइंग खाते में। और आगे बढ़ते हैं, and rupees fifteen thousand of salary are in respect of domestic servant, यानी ये जो सैलरी लिखी है बावन हजार, इसमें पंद्रह हजार की सैलरी तो घर के नौकर की थी, तो फिर ये तो पर्सनल है, तो इसको हम business का खर्चा नहीं मानेंगे। तो out of fifty two five hundred पंद्रह हजार माइनस करेंगे, जो बचेगा सैंतीस हजार पाँच सौ, ये आएगा इनकम एक्सपेंडिचर में, और पंद्रह हजार जाएंगे ड्रॉविंग में, क्योंकि घरेलू नौकर का खर्चा हमने business के बैंक से पे करा है, तो this is basically drawing. Okay, आगे बढ़ते हैं। स्टॉक ऑफ मेडिसिन, मैंने पहले ही बोला था कि सारी मेडिसिन खरीद के तो रख ली, जरूर थोड़ी पूरी कंज्यूम हो, तो इसमें से इतनी मेडिसिन कंज्यूम नहीं हुई तो ये जाएगा बैलेंस शीट में, और एक बाईस पाँच सौ माइनस सैंतालीस पाँच सौ जो आएगा वो है मेडिसिन कंज्यूम, और ये आएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। और पढ़ते हैं सरकार, you are required to prepare his capital account, income and expenditure account for the year ended thirty first March nineteen and also the balance sheet on that date. Ignore depreciation on fixed assets. बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्त, ये क्वेश्चन एग्जाम में बिल्कुल टेन मार्क्स के लिए कभी भी आके गिरेगा। मैं बहुत एश्योर्ड हूं कि ये क्वेश्चन वो एक बार पटकेगा, क्योंकि आप सब लोग माइंड मेकअप करके बैठे npo का, और आप माइंड मेकअप करके बैठे ट्रेडर के ट्रेडिंग पैनल का। लेकिन साहब ट्रेडर के बजाय सर्विस प्रोवाइडर का अगर आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाएंगे तो दिक्कत क्या है, क्योंकि आपने दोनों चीजें पढ़ी हैं, फाइनल अकाउंट भी पढ़ा है और npo भी पढ़ा है, तो दोनों चीजें मिक्स होकर क्या आ गई, सर्विस प्रोवाइडर का इनकम एंड एक्सपेंडिचर। तो ये मोस्ट अवेटेड क्वेश्चन है, कभी भी आके एग्जाम में गिर जाएगा। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन तैयार करते हैं। क्या क्या बनाएंगे, एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर, दो दो रिसिप्ट पेमेंट तो दे रखा है, तो सीधे बनाएंगे कैपिटल अकाउंट और ड्राइंग सारी कैपिटल में डेबिट करेंगे, कैपिटल बढ़े तो क्रेडिट, कम हो तो डेबिट, और बनाएंगे बैलेंस शीट और एक साथ बनाएंगे ताकि एक बार में हमारा काम तमाम, हमारा नहीं क्वेश्चन का काम तमाम हो जाए। चलिए देखते हैं। चलिए दोस्तों अब इसका सॉल्यूशन देते हैं। आप लोग भी सोच रहे होंगे ना कि यार हमारे जो टीचर्स हैं वो नॉर्मल बैच में इतने क्वेश्चन नहीं कराते, ये प्लेज में इतने सारे क्वेश्चन करा रहे हैं और मतलब मान ही नहीं रहे। लेकिन अब करूं क्या यार, जब मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, मैंने वचन दिया था, मेरा वचन ही शासन, भूल गए, तो मैंने कमिट किया था कि मैं आपको सत्तर नंबर दिलवाऊंगा। तो सत्तर नंबर दिलवाने के लिए जहां जहां मुझे स्कोप दिख रहा है कि यस ये एग्जाम में आ सकता है, वो तो मैं कराऊंगा। फिर भले ही आपको उसके लिए मुझे एक आध दिन ज़्यादा देना पड़े, एक आध दो वीडियो ज़्यादा देखने पड़े। चलो करते हैं। मैंने टाइम बचाने के लिए थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर ली, जैसे कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट बना लिया, इनकम एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट बना लिया और बैलेंस शीट का भी फॉर्मेट बना लिया। अब बस हमको इसमें डेटा डालना है। चलो मालिक, सबसे पहला काम हमारा रिसिप्ट पेमेंट दे रखा है, और अच्छी बात यह कि इस रिसिप्ट पेमेंट के अंदर वो लोन और कैपिटल का भी पॉइंट दे रखा है, तो आपको ऊपर कुछ नहीं पढ़ना, हमें ऊपर का कुछ नहीं पढ़ना क्योंकि सब कुछ इसके अंदर है। बस ये जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है अपने को इनका ध्यान रखना है। चलिए सबसे पहले ओन कैपिटल से कैश अकाउंट शुरू हुआ, तो कैपिटल अकाउंट में क्या जाएगा, एक लाख रुपए। अच्छा, दूसरा अमाउंट है लोन, लोन क्या चुका दिया? नहीं, नहीं चुकाया सर, तो ये जाएगा आपकी क्लोजिंग बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड लोन एक लाख पचास हजार। चलो मालिक और बोलो, और अच्छा प्रिस्क्रिप्शन फीस, ये आपकी इनकम है, business प्रोफेशन की इनकम है, तो ये आएगी आपके इनकम एंड एक्सपेंडिचर के क्रेडिट में, बाय प्रिस्क्रिप्शन फीस, और अमाउंट है तीन लाख तीस हजार। चलो और आगे देखो, विजिटिंग फीस, सर ये भी प्रोफेशनल इनकम है, विजिटिंग फीस, और ये अमाउंट है एक लाख पच्चीस हजार। इसके बाद लेक्चर्स के पैसे आए, सरकार ये भी आपके business प्रोफेशन की इनकम है क्योंकि ये पैसे नहीं आते अगर आप ये काम नहीं करते तो, लेकिन पेंशन हर केस में आएगी चाहे आप काम करो या ना करो। तो बाय लेक्चर्स फीस बारह हजार, जबकि पेंशन कहां जाएगी, सीधे कैपिटल में, बार बार समझा दिया था। हम्म, अब जरा आ जाओ मेडिसिन परचेस, लेकिन हमने पॉइंट पढ़ा था कि सैंतालीस हजार पांच सौ की मेडिसिन स्टिल अनकंज्यूम पड़ी है, तो वो आपकी एसेट है। तो मालिक मेडिसिन परचेस है, क्लोजिंग स्टॉक है, तो बैलेंसिंग में क्या जाएगा, कंज्यूम, और वो हमारा खर्चा है। तो मैंने एक वर्किंग नोट की हेडिंग बना दी है, देखो सब कुछ करके रख दिया आपके लिए जल्दी जल्दी करने के लिए। Cost of medicine consume calculation कर रहे हैं, working note number one, medicine purchase during the year क्या जाएगा, एक बाईस पांच सौ, minus closing stock of medicine सैंतालीस हजार पांच सौ, तो एक बाईस पाँच सौ minus forty seven thousand five hundred, ये आ रहा है पिछहत्तर हजार रुपए। अभी पिछहत्तर हजार जाएंगे इनकम एक्सपेंडिचर में और सैंतालीस पाँच सौ जाएंगे बैलेंस शीट में। तो इनकम एक्सपेंडिचर के डेबिट में मेडिसिन कंज्यूम पिछहत्तर हजार और बैलेंस शीट में। चलो पहला स्पेशल पॉइंट कवर हो गया। अब अगले बात करते हैं सर्जिकल इक्विपमेंट्स। सरकार ये तो असेट्स है और क्वेश्चन में नीचे लिखा था कि कोई डेप्रिसिएशन लगाना, तो ये पूरी असेट्स एज इट बैलेंस में चली गई। अमाउंट है एक पच्चीस। मोटर कार, हम मान रहे हैं कि मोटर कार business की है, इसलिए ये भी बैलेंस शीट ऑफ business में आएगी। अगला पॉइंट बोला इन्होंने मोटर कार एक्सपेंसेस, और उसमें कुछ था कि मोटर कार का जो टोटल खर्चा है उसका एक तिहाई पर्सनल मानना है, तो जो पर्सनल मानना है वो ड्राइंग है और ड्राइंग कैपिटल कम करता है, कैपिटल बढ़े क्रेडिट कम हो तो डेबिट। लो ये मैंने बना रखा है आपका वर्किंग नोट। कार एक्सपेंसेस कितना अमाउंट लिख देता हूं साठ हजार, लेकिन इसका वन थर्ड पर्सनल है यानी बीस हजार। ये क्या है ड्रॉविंग, तो बचा हुआ टू थर्ड यानी चालीस हजार, ये है प्रोफेशनल खर्चा और ये जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर में, तो इनकम एक्सपेंडिचर के डेबिट में बीस हजार। अब आगे बोलो वेजेस एंड सैलरी, इसका भी एक वर्किंग नोट था क्योंकि हमने पंद्रह हजार रुपए अपने घरेलू नौकर को दिए थे जो इसमें शामिल हैं, तो यहां पर working note wages and salary total paid पता नहीं कितनी, देखते हैं, लेकिन पंद्रह हजार माइनस करना ये पक्का पता है। अच्छा वेजेस एंड सैलरी थी कितनी सरकार, बावन हजार पांच सौ, fifty two thousand five hundred, तो fifty two thousand five hundred minus पंद्रह हजार ये होता है सैंतीस पाँच सौ, तो ये सैंतीस पाँच सौ, thirty seven thousand five hundred ये जाएगा आपका इनकम एक्सपेंडिचर में और पंद्रह हजार जाएगा कैपिटल में। तो हाउस होल्ड सर्वेंट पंद्रह हजार कैपिटल में डेबिट, और जो ऑफिस के कर्मचारी हैं उनकी सैलरी वेजेस ये जाएगी आपकी इनकम एंड एक्सपेंडिचर में सैंतीस हजार पाँच सौ। अगला खर्चा रेंट ऑफ द क्लिनिक, सरकार ये तो पूरा, अगला खर्चा रेंट ऑफ क्लिनिक, सरकार ये तो पूरा business खर्चा है, तो चिपका दो रेंट अमाउंट तीस हजार। फिर जनरल चार्जेस, चाय पानी एमआर वगैरह आते हैं उन सब के खर्चे, चलो खैर एमआर से तो पैसे आते हैं, हाँ चलो मान लेते हैं कोई और खर्चे थे, बिजली बिजली के खर्चे हो गए, चलो सर बिजली कौन है, अरे इलेक्ट्रिसिटी यार, तुम लोग मतलब मानते ही नहीं हो है ना। हाँ अब अगला हाउस होल्ड एक्सपेंसेस नब्बे हजार, ड्राइंग है, कैपिटल कम होगी। और घर का फर्नीचर, और घर का फर्नीचर ये भी आपका ड्राइंग है, भले ही असेट आई है लेकिन business के लिए कुछ नहीं है ना, business में पैसा निकला है, तो टू हाउस फर्नीचर अमाउंट बारह हजार पांच सौ। अब बिटिया की शादी करी और वो भी खर्चा business के बैंक से ही दिया, तो वो भी सरकार आपकी ड्राइंग है। मैरिज एक्सपेंसेस One zero seven five hundred. Interest on loan सरकार business खर्चा है, क्योंकि आपने business जमाने के लिए लोन लिया था। इसके बाद मालिक अगला खर्चा आता है बैलेंस एट बैंक। सर खर्चा थोड़ी है, ये तो एसेट है, ओके। तो बैंक बैलेंस पचपन हजार बैलेंस शीट में आएगा, और लास्ट कैश इन हैंड नौ हज़ार पाँच सौ, ये भी बैलेंस शीट में आएगा। तो मालिक हमने पूरे कंटेंट लिख लिए हैं। अब हम सबसे पहले बैलेंस करते हैं इनकम एंड एक्सपेंडिचर को, और यहां से निकालते हैं नेट सरप्लस या डेफिशिएंसी। वैसे सरप्लस ही आना चाहिए, डॉक्टर लोग थोड़ी नुकसान में काम करते हैं। चलो देखते हैं, तीन तीस प्लस एक पच्चीस प्लस बारह हज़ार, ये आता है four lakh sixty seven thousand minus पचहत्तर हज़ार माइनस चालीस हज़ार माइनस सैंतीस हज़ार पाँच सौ माइनस तीस हज़ार माइनस चौबीस पाँच सौ माइनस अठारह हज़ार। ये हो गया मालिक two lakh forty two thousand. ये सरप्लस है, ये चला जाएगा टू कैपिटल अकाउंट में सरप्लस। तो कैपिटल अकाउंट में by income and expenditure account two forty two, तो टू फोर्टी टू का प्रॉफिट, डेढ़ लाख की pension, two lakh forty two thousand का प्रॉफिट, डेढ़ लाख की पेंशन और एक लाख की ओपनिंग कैपिटल माइनस ड्राइंग के नाम पे बीस हजार, पंद्रह हजार, नब्बे हजार, बारह पाँच सौ और बिटिया की शादी एक सत्रह पाँच सौ, एक लाख सात हज़ार पाँच सौ, सो सॉरी। तो two forty seven thousand is the closing capital, और ये जाएगा आपकी बैलेंस शीट में। और जैसे ही आप ये बैलेंस शीट में लिखोगे तो two forty seven thousand capital plus डेढ़ लाख का loan, three lakh ninety seven thousand total of the balance sheet, and balance sheet is bound to be tallied. Check करते हैं, माइनस एक पच्चीस माइनस एक साठ minus forty seven thousand five hundred minus पचपन हज़ार और माइनस नौ हज़ार पाँच सौ, zero, bound to be tallied. ये हो गया मालिक आपका एक और क्वेश्चन। अब आपके आरटीपी के दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, जैसे नवंबर 19 का एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपका मई 19 का है और एक क्वेश्चन और है मई 18 का। लेकिन अगर मैंने इतना करवाया फिर तो सीरियसली ये प्लेज से ज़्यादा बेसिक लेक्चर और नॉर्मल क्लासेस से भी ज़्यादा हो जाएगा। तो मालिक थोड़ा सा हम अपने समय से भी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्टेड हैं, इसीलिए मैं आपको इतना ज़रूर करूंगा, चूंकि ये क्वेश्चन अच्छे हैं और मैं बिल्कुल ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि मेरा बच्चा ये वाले क्वेश्चन करके ना जाए, तो मैं इस लेक्चर को तो यहीं पे बाउंड अप कर रहा हूँ, लेकिन इन तीनों क्वेश्चंस के प्रॉपर सॉल्यूशन बनाकर ये पूरी शीट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करवाऊंगा पीडीएफ फॉर्मेट में, तो आप वहां से इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर रेफर कर सकते हैं। लेकिन हाँ, आपको ये करना जरूर है, चाहे कुछ हो जाए। तो मालिक अगर आपको इसमें कोई डाउट आता है तो आप कमेंट्स में वो डाउट डाल दीजिएगा, मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा कि मैं आपके वो डाउट कवर अप कर पाऊं। तो चलिए मालिक, अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पर हम इस लेक्चर को समाप्त कर रहे हैं, इस चैप्टर को समाप्त कर रहे हैं और हमारे 10 नंबर और, यानी अब मैंने आपको दिलवा दिए हैं टोटल 40 मार्क्स। 40 मार्क्स कैसे आ रहे हैं आप चेक कर लीजिएगा। 40 मार्क्स डन, यानी आप CA FOUNDATION में पास तो हो गए। अब मुझे आपको दिलवाने हैं एग्जेम्पशन, यानी आपको दिलवानी डिस्टिंक्शन, तो उसके लिए अब अगले लेक्चर्स में हम rectification of error chapter start करेंगे। Till then bye, love you, take care.